हलो दोस्तों कैसे हैं आप आज हम बहुत ही important concept की बात करने वाले हैं जो है adequate distance तो adequate distance क्या होता है सबसे पहले जानते है adequate distance means the distance sufficient to ensure safety बहुत ही simple सी इसकी definition है ऐसा distance ऐसा अंतर जैसे कि आप safety का आश्वासन दे सको जैसे कि आप ये ensure कर सको कि अभी safety आपको मिल चुके तो यहाँ पर कि safety के बात की जा रहे हैं इसकी पहले बात करते हैं जैसे running line होती है और मान लेते हैं यह यहाँ पर station है station A तो यहाँ पर अगर कोई एक गाड़ी पहले से खड़ी है तो उस case में अगर पिछले station Z से line clear मांगा गया कि हम एक गाड़ी भीजना चाहते block section के अंदर तो आप हमें line clear दीजे तो अब यहाँ पर देख रहे हो और line clear वो आसानी से दे सके इस concept को जब आप जान जाएंगे तो यहाँ पर concept आता है adequate distance का जब वहाँ पर sufficient distance होगा तभी आप यहाँ पर safety ensure कर पाएंगे तो इस concept को जानने के लिए आपको दो और definition की बात जानना जरूरे पहला है block overlap तो block overlap क्या होता है it is an adequate distance that has to be kept clear beyond your faces before granting line clear तो यहाँ पर दिया गया आजकल तो two aspect system है नहीं multiple aspect system में 180 meters तो इसका मतलब क्या हुआ है simple से जान लेते जो block overlap होता है इसकी ज़रूर तब पढ़ती है जब station A मान लेज़े अगर station in rear है और यहाँ पर station B station in advance तो अगर station in rear का station master station B station master से line clear मांग रहा है गाड़ी को इस दिशा में भेजने के लिए तो station B के station master को क्या देखना होगा कि यहाँ पर जो FSS है चलो उसे हम home signal मान लेते हैं home signal से लेके कम से कम 180 meters कम से कम 180 meters का जो distance है वो खाली होना चाहिए इस gap के अंदर कोई भी obstruction नहीं होना चाहिए obstruction का मतलब क्या हो कोई भी यहाँ पर गाड़ी वैगन लोको मुटिव कुछ भी नहीं होना चाहिए अगर ऐसा है तभी station B का station master station A के station master को भूलेगा कि आप line clear ले सकते हो आप आपकी गाड़ी भेट सकते हो तो इसे हम कहेंगे block overlap अब यहाँ पर वापस दिया गया जैसे अगर multiple aspect signaling में double line है तो वहाँ पर block overlap किसके between होता है home signal और outermost facing point तो यह आप जान गए जैसे अभी कहा था double line में बहुत सिंपल है जब यह single line की बात आती है तो single line में home signal और opposite add-on starter signal limit board तो इसके या फिर outermost facing point के बीच में अब वापस एक दूसरा concept आता है signal overlap का तो अब तक हमने देखा आपको पिछले station से station in rear को जब आपको line clear देना है तब आपने कौन सा concept यूज कि आप block overlap का अब आपको आपने देखा कि गाड़ी जो है यहां तक आने के लिए आपने अलाव कर दिया home signal तक right जब आप line clear देते हो पिछले अले station master को तो आपकी गाड़ी कहा तक आपने अलाव की home signal तो अब home signal से आगे जब आपको आपके गाड़ी को अलाव करना है तो उसलिए concept आता है signal overlap का तो signal overlap क्या आता है it is an adequate distance that has to be kept clear before taking off home signal home signal take off करने के लिए या home signal से आगे गाड़ी को अलाव करने के लिए जितना distance खाली होना चाहिए जितने line clear होनी चाहिए लाइन पर कोई obstruction नहीं होना चाहिए उस distance को क्या कहते है उसे कहते है signal overlap तो अभी signal overlap क्या है इस रेकन फॉर्म trailing points on single line and from starter on double line अब यहाँ पर इसको कहां से रेकन किया जाता है अगर single line section है तो single line में यह होता है trailing points से जैसे trailing points जैसे यह हुए आपकी running line और यहाँ पर आपका home signal है home signal के आगे जब आप जाओगे तो यहाँ पर trailing points बनेंगे trailing points के आगे single line पर जो distance है वह होना चाहिए कम से 120 meters और double line अगर section है तो आपके starter से में लाइन स्टार्टर या लूप लाइन स्टार्टर से लेके 120 meters का जो distance है वह होना चाहिए पूरी तरह से वैकंट अगर ऐसा है तो तभी आप home signal take off कर सकते हैं तो उम्मिद करता हूँ यह जो concept है आपको अच्छे से समझ गया है अगर आपके फिर भी कुछ doubts होंगे तो जरूर कमेंट लिख के पूछ सकते हैं थैंक्यू मैंच